प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज मैं आपको विवाह प्रकरण का एक अति महत्वपूर्ण हिस्सा पीली चिट्ठी किस प्रकार से भरते हैं उसके बारे में आपको बताऊंगा। कुछ दर्शकों का फोन आया कि शास्त्री जी पीली चिट्ठी किस प्रकार से भरी जाती है उसके बारे में भी हमें विस्तार से बताइए। ये जो पीली चिट्ठी है ये कन्या पक्ष वाले लगभग 21 दिन, 11 दिन या एक महीना पहले वर पक्ष को पहुंचाते हैं। तो प्रिय दर्शकों, आपकी मांग के अनुसार इस कार्यक्रम को मैं आज लेकर के आया हूं। तो आप देखिए, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे एक पीली चिट्ठी, सबसे ऊपर लिखा है श्री गणेशाय नमः। किसी भी कार्य को आरंभ करने से पहले गणपति जी को मनाना अति आवश्यक होता है, क्योंकि गणपति जी प्रत्येक कार्य को निर्विघ्नता पूर्वक सिद्ध करने वाले होते हैं, किसी भी प्रकार का विघ्न कार्य में आने नहीं देते हैं। उसके बाद आप देख रहे हैं अथ विवाह पत्रिका अर्थात पीली चिट्ठी। इसके नीचे दो अति सुंदर श्लोक लिखे हैं, आइए इनको भी देख लेते हैं। ओम यम ब्रह्म वेदांत विदो वदन्ति परमं प्रधानं पुरुषं तथान्यं विश्वोद्गते कारणमीश्वरं वा तस्मै नमो विघ्न विनाशनाय है। दूसरा श्लोक, जननी जन्म सौख्यानां वर्धनी कुल संपदां पदवी पूर्व पुण्याम लिखियते विवाह पत्रिका। उसके बाद आप देख रहे हैं ओम सिद्ध श्री सर्वोपरि विराजमान सकल गुण निधान गंगा जल निर्मल यमुना जल शीतल पावन पवित्र शुभ चरित्र सटकर्म सावधान शुभ स्थान। उसके आगे मैंने दिल्ली लिखा है। प्रिय दर्शकों, यहाँ पर जो वर पक्ष है उनका जो निवास स्थान है उस जगह का नाम लिखना होता है। कोई भी स्थान हो सकता है, मैंने उदाहरण के लिए यहाँ पर दिल्ली लिख दिया है। पीली चिट्ठी में दो हिस्से होते हैं, एक हिस्से में वर पक्ष के नाम लिखने होते हैं, एक हिस्से में कन्या पक्ष के नाम लिखने होते हैं। जो सबसे ऊपर वाला हिस्सा है यहाँ पर वर पक्ष के नाम हमें लिखने होते हैं, उनके परिवार के जो मौजूद आदमी हैं, जो बुजुर्ग आदमी हैं, उनके नाम यहाँ पर हमें लिखने होते हैं। एक बात का हमेशा आपने ध्यान रखना है, ये जो नाम हम लिख रहे हैं ये कम से कम पाँच होने चाहिए, सात भी हो सकते हैं, नौ भी हो सकते हैं, लेकिन कम से कम पाँच होना अति आवश्यक है। और एक बात का और ध्यान रखना है, ये जो आप नाम लिख रहे हैं वो लोग जीवित होने चाहिए, मौजूद होने चाहिए। जिनका स्वर्गवास हो चुका है उनके नाम आपने यहाँ पर नहीं लिखने हैं। तो आप देख रहे हैं सबसे पहले धर्ममूर्ति धर्मावतार श्रीमान, तो यहाँ पर जो लड़का है उसके दादा का नाम आप लिख सकते हैं। अगर दादा नहीं है तो फिर पिताजी का नाम आप लिख सकते हैं, या फिर दादा के भाई का नाम आप यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद ताऊ का नाम आप लिख सकते हैं।
उसके बाद चाचा का नाम आप लिख सकते हैं, बड़े भाई का नाम लिख सकते हैं, या फिर परिवार में कोई भी जन हो उसका आप नाम यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद तथा समस्त सज्जनों को इत योग लिखितम गुरुग्राम। अब यहाँ पर जो गुरुग्राम है, यहाँ पर जो कन्या पक्ष का जो निवास स्थान है उसका नाम आपने यहाँ पर लिखना है। कोई भी हो सकता है, मैंने उदाहरण के लिए यहाँ पर गुरुग्राम लिख दिया है। उसके बाद आप देख रहे हैं गुरुग्राम से श्री, अब मैंने यहाँ पर दादा लिखा है, तो कन्या के जो दादा हैं उसका नाम आप यहाँ लिख सकते हैं। उसके बाद पिताजी का नाम लिख सकते हैं, ताऊ का नाम लिख सकते हैं, चाचा का, बड़े भाई का, या फिर परिवार में कोई भी बुजुर्ग आदमी है उसका आप नाम लिख सकते हैं। कम से कम पाँच, सात या नौ भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद आप देख रहे हैं समस्त सज्जनों की यथा योग्य जय श्री राम राम योग्य वंचना अत्र कुशलम तत्रास्तु अग्रे वृत्तांतम वाच्यम श्री शुभ संबत। अब जो आपने विवाह का मुहूर्त निकाला है, जो तिथि तारीख निकाली है, उस समय कौन सा संवत है, उस संवत की जो संख्या है वो आपने यहाँ पर लिखनी है। अब दो हज़ार अठहत्तर संवत चला हुआ है तो यहाँ पर दो हज़ार अठहत्तर संवत मैंने यहाँ पर लिख दिया है। आगे मासानामुत्तमे मासे, जो मास है तो उसका नाम आपने लिखना है। फाल्गुन मास का ये शुभ विवाह मुहूर्त बनता है, तो फाल्गुन मासे शुभ सुबह शुक्ल पक्ष है। अब पक्ष महीने में दो होते हैं, कृष्ण पक्ष शुक्ल पक्ष, तो कौन से पक्ष में ये बन रहा है तो आपने उस पक्ष का आपने यहाँ पर नाम लिखना है। तो शुक्ल पक्षे शुभे शुभ तिथौ, उस दिन कौन सी तिथि है, तो यहाँ पर द्वितीया तिथि है तो मैंने यहाँ पर दो लिखा है। वासरे कौन सा वार है, शुक्रवार इस दिन पड़ता है। तदानुसार तारीख, भाई इस दिन जिस दिन विवाह का मुहूर्त है, विवाह होना है, तो उस दिन जो अंग्रेजी महीने की तारीख है वो आपने यहाँ पर लिखनी है। चार तारीख है, अब महीना मार्च का महीना है, वहीं सन कौन सी है, दो हज़ार बाईस सन ईस्वी का विवाह श्रेष्ठ बनता है। सो आप जानने की कृपा करें वर नाम। अब यहाँ पर आपने वर का नाम लिखना है, चिरंजीव रवि, हमने उदाहरण के लिए रवि नाम ले लिया है। अब रवि की ये देखना कि कौन सी राशि बनती है, तो रवि की तुला राशि बनती है। यहाँ पर वर का कोई भी नाम हो सकता है, मैंने उदाहरण के लिए रवि ले लिया है, तो इसकी राशि तुला राशि बनती है। तो यहाँ से हमें सूर्य बल देखना होगा, तो इस समय सूर्य कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं, तो तुला राशि से जब हम कुंभ तक गिनेंगे तो पांचवें नंबर पर सूर्य पड़ते हैं, तो यहाँ पर सूर्य बल हमें पांच ले लिया है। चंद्र बल इस समय मीन राशि में गोचर कर रहे हैं तो चंद्रबल छह हो गया है। कन्या नाम सौभाग्य काक्षिणी कुमारी। अब यहाँ पर कन्या का नाम हमें लिखना है, कोई भी हो सकता है। उदाहरण के लिए हमने यहाँ पर रेखा नाम लिया है। अब रेखा नाम की जो राशि है वो राशि तुला होती है। अब तुला से भी जो गुरुबल है वो पाँच ही है, आप गिन लीजिए। चंद्रबल छः पड़ता है, रवि बल पाँच पड़ता है। त्रिबल साहा शुद्धो लतादि दोष रहितम पाणी ग्रहणम शुभम। सकल सज्जनों व श्रीमान पंडित जी को नमस्कार। तो प्रिय दर्शकों, सबसे अंत में आप देख रहे हैं तिथि। तो यहाँ पर तिथि कौन सी लिखनी है, कई लोग यहाँ पर गलती कर देते हैं, कई ब्राह्मण भाई यहाँ पर गलती कर देते हैं। जो विवाह की तिथि है वही तिथि यहाँ पर लिख देते हैं, लेकिन यहाँ पर जिस दिन हम ये जो पीली चिट्ठी लिख रहे हैं उस दिन की तिथि यहाँ पर हमें लिखनी होती है। उसके बाद यहाँ पर पंडित जी अपने सिग्नेचर कर सकता है, हस्ताक्षर कर सकता है। तो प्रिय दर्शकों, आप सभी की ये मांग थी कि पीली चिट्ठी सही तरीके से किस प्रकार से हम भरें, इसके बारे में शास्त्री जी हमें बताएं। तो आपकी मांग के अनुसार मैं ये कार्यक्रम आपके लिए आज लेके आया था। तो प्रिय दर्शकों, आपने आसानी से जान लिया होगा कि जो विवाह की पीली चिट्ठी है वो किस प्रकार से लिखनी है। तो आशा करता हूँ आज का कार्यक्रम आपको अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। नमस्कार।